All subject जो हमारा चैनल है उस पर आपके लिए all subject video lecture available. First point subject English literature, important topic, long short answer type questions, more available video for university exam और एम जे पी आर यू। तो बहुत सारे वीडियो अपलोडेड हैं और इसमें आपके लिए जो भी यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम होने वाला है आपका, वो चाहे कोई सी भी हो, जिसमें आपका बरेली यूनिवर्सिटी है, M J P R U, Gautam Buddha university है, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी है, अलीगढ़ है, यूनिवर्सिटी अलीगढ़ है, university of Banaras, Gandhi Vidyapeeth university, विश्वविद्यालय बनारस, बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जिनका एग्ज़ाम फर्स्ट सेमेस्टर का अगर होने वाला है तो आप सबके लिए वीडियो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट में हम चला रहे हैं English Literature और इसके बाद आपका शुरू करेंगे English लैंग्वेज। अभी English Literature का फर्स्ट पेपर चल रहा है। फर्स्ट पेपर कंप्लीट होने के बाद में हम कंप्लीट करेंगे सेकंड पेपर। इसके साथ ही आपके लिए बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिनमें आपको यहाँ पर जो वीडियो अन्य सब्जेक्ट मिलने वाले हैं आप इसी चैनल पर मिलेंगे, आपको मिलने वाले हैं। हिंदी साहित्य हो गया, हिंदी भाषा हो गई, भूगोल, इतिहास, संस्कृत, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, शिक्षा शास्त्र और भी अधिक वीडियो आपको मिलेंगे। तो इसमें हमारा B A part one first semester English literature चल रहा है और English Literature में हमारा जो पेपर है वो पेपर आपका है English prose and writing skill according to syllabus 2020 के अनुसार न्यू पॉलिसी। ठीक है, इसमें यूनिट फर्स्ट है और फर्स्ट यूनिट हमारा जी है। फर्स्ट में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन ये कंप्लीट हो चुका है। सेकंड चल रहा है हमारा अभी। सेकंड में क्या हमने लेटर राइटिंग पढ़ लिया है, कंप्लेंट लेटर मैंने आपको लिखा दिया, FIR लिखा चुका हूँ, ग्रीवेंस एंड रेडिशन लेटर ये रह गए हैं, ये लिखवा दूंगा। Right to Information RTI letter लिखवा चुका हूँ। इसी में Complaint and FIR इनमें difference क्या है वो चीज़ आज इस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे और इसके बाद हम फिर शुरू करेंगे यूनिट इसी के यूनिट फर्स्ट में third point. Third point unit first में आएगा हमारा प्रिपेयरिंग रिज्यूम। हम रिज्यूम को किस तरीके से प्रिपेयर करते हैं या सीवी किस तरीके से यूज़ करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का यूज़ कैसे करते हैं। Of acceptance letter in resignation, acceptance कहते हैं स्वीकृति पत्र और रिजेक्शन कहते हैं नौकरी से त्याग पत्र देना। ये हम थर्ड पॉइंट में यूनिट फर्स्ट में कवर करेंगे। अभी सेकंड में दो पॉइंट बचे हुए हैं वो पूरे करेंगे। तो वो दो पॉइंट कौन से हमारे, इसमें हम FIR and complaint letter में difference क्या, ये चीज़ कवर करने वाले हैं। तो आइए पहुंचते हैं सीधे अपने टॉपिक पर। देखिए आ गया हमारा क्या है? Difference between FIR and complaint. Complaint और FIR में difference क्या है, क्या अंतर है इन दोनों में, इस चीज़ को आज हम क्लियर करने वाले हैं। तो इसे क्लियर करते हैं, पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन आपका है what is the difference, क्या अंतर है between बीच में FIR and complaint, शिकायती पत्र और FIR लिखवाने में इन दोनों में क्या अंतर होता है। तो पॉइंट टू पॉइंट हमने इन पर चर्चा की है, आइए देखते हैं, इनको शुरू करते हैं। आंसर पहले हम कुछ देख लेते हैं, इस तरीके से है। In common parlance the term of FIR and complaints are often use interchangeably both. मतलब जो FIR होती हैं उसमें और Complaint में काफ़ी अंतर होता है, और कुछ अंतर हम अब देखेंगे पॉइंट के आधार पर। जैसे terms of have different legal meanings and incomplementions implications, the major points are difference between both are. इन दोनों में क्या अंतर है वो आपके सामने दिए गए पॉइंट, और कुछ टर्म्स ऐसे होते हैं जिनमें मीनिंग का भी चेंजिंग होता है, मतलब दोनों में FIR और इसमें Complaint में। तो फर्स्ट, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, ये है first information report FIR, ठीक है। एंड Complaint, यहाँ पे मैं लिखना भूल गया था, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ इसका Complaint, इन दोनों में हम अंतर देखेंगे, ठीक है। तो पॉइंट टू पॉइंट देखते हैं, पॉइंट वाइज। पहला पॉइंट हमारा है FIR is not define under the code. FIR जो होती है वो हम किसी भी कोड के अधीन होकर उसको डिफाइन नहीं कर सकते, डिफाइन नहीं होती, उसकी व्याख्या नहीं होती है। अब इसी में फर्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, बट ई Complaint का, but complaint is define, complaint को डिफाइन कर सकते हैं under the code to, to के अंदर डी ऑप्शन मिलेगा, of the code as any code as any allegation made orally or written. हम इसको दो तरीके से, किसी भी तरीके से इसको हम डिफाइन कर सकते हैं, या तो हम ओरली कर सकते हैं या फिर उसके लिए हम रिटन यानी लिखित में भी इसकी व्याख्या कर सकते हैं, इसको डिफाइन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? Magistrate, magistrate with a view to his taking action under this code that some person whether known or known, known or unknown, मतलब इसमें वो लोग भी भाग मतलब सम वहाँ पर हो सकते हैं, ऐसे लोग हो सकते हैं वेदर नोन जो जानते हैं या अननोन जो नहीं जानते वाले लोग हैं वो भी वहाँ हो सकते हैं, या अपरिचित भी हो सकते हैं, ठीक है, अननोन ना जानने वाले लोग जिनको हम नहीं जानते हैं। Has committed, has committed, has committed as an offence but does not include a police report, लेकिन इसमें पुलिस रिपोर्ट की कोई भी इंक्लूडिंग नहीं होती है।
सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट है FIR is lodged with an officer in charge of a police station. FIR जो होती है वो पुलिस का स्टेशन का जो इंचार्ज होता है उसके द्वारा FIR जो होती है हम लॉग इन करते हैं या लिखवाते हैं, ठीक है। बट ये Complaint के लिए है। But complaint is filed with the magistrate, और जो Complaint जो होती है, शिकायत जो होती है वो मजिस्ट्रेट के द्वारा फिल्ड की जाती है, मजिस्ट्रेट के साथ विद फिल्ड की जाती है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट हमारा है, और रात के भाई बारह साढ़े बारह बज गए हैं जो मैं आपका वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और ये आपको सुबह मिलेगा अर्ली इन द मॉर्निंग में। FIR relates with the information as the commission of a cognizable offence, ठीक है। तो FIR जो होती है वो इंफॉर्मेशन से रिलेटेड होती है, उसमें इंफॉर्मेशन ही सूचनाओं के आधार पर होती है ये। But it may be related to be but complaint, ठीक है, यहाँ पर आएगा but complaint it may be related with the commission. यहाँ पर हमारा आ गया Complaint का है। But complaint it may be related with the commission of any offence whether cognizable और नॉन कॉग्निजेबल, इन दोनों से रिलेटेड रहता है क्या हमारा Complaint, शिकायत। साढ़े बारह बज गए हैं भाई, बारह बज के बाईस मिनट हो गए हैं जब मैं वीडियो बनाने बैठा हूँ। तो फटाफट बना के आपको सुबह के लिए आपको देना है, तो आप लोग बस जुड़ते रहिए, जो उसमें जुड़ते रहिएगा। प्ले लिस्ट पर जरूर विजिट कीजिएगा, आपको प्रत्येक सब्जेक्ट की प्ले लिस्ट बनी हुई है, आप जिस पे भी आप चाहते हैं वो आपको सब कुछ मिलेगा। तो आई होप, मुझे उम्मीद है आप लोग सब्सक्राइबर इंक्रीज़ करवाएंगे और आप लोग इसका पूरा फ़ायदा लेंगे फर्स्ट सेमेस्टर के लिए, और थर्ड सेमेस्टर वाले निराश ना हो उनके लिए भी मैं बनाऊंगा, और वो सब्जेक्ट बताएं को इसका चाहते हैं तो उसका वीडियो भी आपको थर्ड सेमेस्टर का भी इसमें मिलेगा। और तो इसमें फोर्थ पॉइंट हमारा है it is not a substantive piece of evidence, मतलब जो F I R, F I R होती है वो सबूत के तौर पर सब्सटेंटिव पीस नहीं माना जाता है, नहीं है ये। But the complaint itself to substantial evidence, जो शिकायत होती है वो एक सबूत के तब, सबूत के तौर पर उसको पेश किया जा सकता है, उसको माना जा सकता है सबूत के तौर पर। नेक्स्ट पॉइंट फिफ्थ है the FIR once lodged with the police station can not be withdrawn by the informant. यानी इन्फॉर्मेंट यानी सूचना के आधार पर पुलिस ऑफिसर जो स्टेशन से हम उसको विड्रॉन नहीं कर सकते, ठीक है, वो एक बार होती है, दोबारा उसे हम नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन FIR क्या, Complaint क्या है, Complaint में what is a summons case, complaint can be withdraw, complaint against all of all और एनी।
Any excused, any of the excused accused at any time before the final order of the passed section two thousand, uh, sorry, two seven two five seven, यानी दो सौ पचहत्तर सेक्शन, दो सौ सत्तावन सेक्शन के अंतर्गत हम इसको फाइनल ऑर्डर पास हो जाता है, उसके बाद इसको हम निकाल सकते हैं, किसी भी टाइम इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट सिक्स पॉइंट हमारा है, ये FIR का है। The informant is not found to take an oath before the police officer while lodging FIR. मतलब इन्फॉर्मेंट is not found, सूचना नहीं हम प्राप्त कर सकते, to take an oath, oath कहते हैं शपथ, शपथ लेने से पहले before the police officer while lodging FIR, यानी इससे पहले हम उसको नहीं प्राप्त कर सकते। But the complaint, but the complaint must take an oath before the magistrate. Magistrate के सामने पेश होने से पहले हम Complaint को एक बार देख सकते हैं, उसकी शपथ ले सकते हैं, शपथ लेने से पहले। ठीक है, पॉइंट सेवन आ गया हमारा, थोड़ा भी लंबा हो सकता है दोस्तों, जुड़ते रहिए। कम्युनिटी पेज को जरूर फॉलो कीजिएगा, उस पर मैं बहुत चीज़ें लगा देता हूँ, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं। कम्युनिटी पेज पर लिंक मिल जाएगा आपके लिए वीडियो का। और प्ले स्टोर पर जरूर कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन जरूर ओपन कीजिएगा कि डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ जो प्रीवियस वीडियो है उनके लिंक आपको मिल जाएंगे। दोनों सेमेस्टर, जो फर्स्ट सेमेस्टर का आपका English Literature है, दोनों सब्जेक्ट, दोनों पेपरों का मैंने सिलेबस अपलोड कर दिया है। सिलेबस अपलोड अगर आपने नहीं देखा है तो प्ले स्टोर में ओपन करें आप, वहाँ पर मिल जाएगा, और डिस्क्रिप्शन में भी इनके लिंक दोनों पेपरों के मिल जाएंगे, तो उन्हें शेयर करिएगा। Liable and malicious prosecution of in an information furnished by him found, found to be incorrect or false. मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन फर्निश्ड मतलब उसको पूरा किया जाता है बाई हिम, यदि उसके द्वारा वो प्राप्त की जाती है किस तरीके से, या तो वो इनकरेक्ट हो मतलब कि झूठी हो, फॉल्स झूठी, इनकरेक्ट मतलब अशुद्ध हो, तब हम क्या ये हो, ऐसा हो सकता है, वहाँ से हम ले सकते हैं। But seven number complaint, the complaint is liable और liable malicious prosecution if the complaint is found is false. ऐसा ही सेक्शन हमारा जो Complaint है उसमें भी रहता है, यदि वो इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट नहीं मानी जाएगी। But found to be a false, यदि हम उसको गलत समझते हैं या हमें गलत मिलती है तो हम उसमें या झूठी होती है तो उस पर एक्शन लिया जाता है। तो I hope वीडियो पसंद आएगा, पसंद आया लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करिएगा, जिससे आपको निरंतर वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।